नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का लक्ष्य के Daily Current Affairs सीरीज़ में। आज तीन मार्च है और आज भी हम रोज़ की तरह ही दस महत्वपूर्ण current affairs से रिलेटेड क्वेश्चंस पर डिस्कशन करेंगे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। और इस वीडियो से संबंधित पीडीएफ फाइल के लिए आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना ना भूलें। टेलीग्राम पर आप इस वीडियो से संबंधित पीडीएफ फाइल आपको उपलब्ध हो जाएगी। इसके साथ इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर भी करें और जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप जुड़ सके लक्ष्य के साथ और बढ़ सके अपने लक्ष्य की ओर। तो इसी के साथ चलते हैं लास्ट वीडियो के लास्ट में पूछी गई पूछे गए क्वेश्चंस पर। तो लास्ट में जो पूछा गया क्वेश्चन था पिछले वीडियो में वो कुछ इस तरह से था कि हाल ही में किस हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों के संचालन की मंजूरी प्रदान की गई है। तो ऑप्शन है कुशीनगर हवाई अड्डा, गोरखपुर हवाई अड्डा, भोपाल हवाई अड्डा या इनमें से कोई नहीं। तो जिन लोगों ने भी कमेंट बॉक्स में आंसर कुशीनगर हवाई अड्डा दिया है वो बिल्कुल सही है। अभी कुशीनगर हवाई अड्डे को नागर विमानन महानिदेशालय ने अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों के संचालन की मंजूरी प्रदान की है और कुशीनगर हवाई अड्डा अंतर्राष्ट्रीय संचालनों को कर मंजूरी पाने वाला उत्तर प्रदेश का तीसरा हवाई अड्डा बन गया है। तो इसी के साथ चलते हैं आज के वीडियो के पहले प्रश्न पर। तो पहला प्रश्न है कि हाल ही में भारत सरकार द्वारा घोषित one district one focus product योजना किस क्षेत्र से संबंधित है? One district one focus product योजना। तो ऑप्शंस हैं कुटीर उद्योग, कृषि क्षेत्र, बैंकिंग क्षेत्र या स्वास्थ्य क्षेत्र। तो इसका आंसर होगा कृषि क्षेत्र। तो कृषि क्षेत्र से संबंधित है भारत सरकार द्वारा घोषित one district one focus project. इस आ, का उद्देश्य जो है, इसका जो फोकस रहेगा वो किस चीज़ को रहेगा कि इस पूरे वित्त वर्ष में यानी कि दो हज़ार वित्त वर्ष 2022 तक 60 अरब डॉलर कृषि उत्पादों का निर्यात करने का लक्ष्य इस योजना के अंतर्गत रखा गया है। किस योजना के अंतर्गत? One district one focus product योजना के अंतर्गत रखा गया है। यानी कि एक जिला एक फोकस उत्पाद योजना की घोषणा भारत सरकार ने कृषि उत्पादों के निर्यात निर्यात को बढ़ावा देने के लिए की है। कृषि उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए की है। इसी प्रकार देखा जाए तो इसके अंतर्गत पंद्रह व्यापक क्षेत्रों को शामिल किया गया है जिससे संबंधित उत्पादों का निर्धारण किया जाएगा एक ज़िले के रूप में, एक ज़िले के उत्पादक के रूप में, और उसके साथ ही उसका निर्यात भी किया जाएगा। जैसे कि पंद्रह व्यापक श्रेणियों में देखें तो जैसे ही कृषि, बागवानी, पशुपालन, मुर्गी पालन, दूध या मत्स्य पालन, इसके साथ ही जलीय कृषि इत्यादि को बढ़ावा दिया जाएगा और हर ज़िले के लिए एक उत्पादक की पहचान भी की जाएगी। इसी के साथ इस योजना का उद्देश्य जिले में निर्यात क्षमता के निर्यात क्षमता वाले जो उत्पाद हैं उसकी पहचान करना है और पहचान करके प्रत्येक ज़िले को एक निर्यात केंद्र के रूप में परिवर्तित करना है, यानी कि हर एक ज़िले को एक एक्सपोर्ट सेंटर के रूप में विकसित करना इस योजना का उद्देश्य है, जिससे इसका एक प्रमुख उद्देश्य ये भी है कि भारत सरकार की महत्वाकांक्षी योजना जो जिसका उद्देश्य ये रहा है कि किसानों की आय 2022 तक दोगुनी करना है, बढ़ाना है, तो उसके साथ ही इस हर एक ज़िले का जो एक निर्यात केंद्र के रूप में विकसित होगा उससे किसानों की आय बढ़ाने में भी सहायता मिलेगी। इसके साथ ही चिन्हित उत्पादों को खाद्य सूक्ष्म प्रसंस्करण उद्योग, प्रसंस्करण उद्योग यानी कि food micro processing industries ministry की योजना P M F P M F M E योजना के तहत बढ़ावा दिया जाएगा। यानी कि ministry of food processing industries की एक योजना है जो कि आत्म भारत आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत शुरू की गई थी। यानी कि देखते हैं पी एम एफ एम ई योजना क्या है। तो पी एम एफ एम ई योजना का मतलब पी एम प्रधानमंत्री formalisation of micro food processing enterprises. इस योजना की शुरुआत आत्म भारत आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत ministry of food processing industries ने की थी और इसका मौजूदा जो सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्योग है, इसकी इसका जो उद्देश्य है वो क्या है कि जो माइक्रो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ हैं उनकी उन्नति के लिए वित्तीय और तकनीकी और व्यावसायिक सहायता प्रदान करना इसका एक उद्देश्य है। और इसके साथ ही माइक्रो फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स की क्षमता का निर्माण करना, उनकी कैपेसिटी को बढ़ाना और इसके साथ साथ रिसर्च पर विशेष ध्यान केंद्रित करना इसका उद्देश्य रहेगा। इसी के साथ चलते हैं आज के वीडियो के अपने दूसरे प्रश्न पर। दूसरा प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि इंडियन वुमेन्स लीग फुटबॉल की मेज़बानी किस देश के द्वारा की जाएगी? किसकी? इंडियन वुमेन लीग फुटबॉल की मेज़बानी किस देश के द्वारा की जाएगी? किस देश के द्वारा की जाएगी? तो यहाँ पे आप राज्य कर लीजिएगा, किस राज्य के द्वारा की जाएगी। तो ऑप्शन है गुजरात, ओडिशा, तमिलनाडु, मेघालय। तो इसका आंसर होगा ओडिशा। ओडिशा में इंडियन वुमेन्स लीग फुटबॉल की मेज़बानी की जाएगी ओडिशा राज्य में। भारत देश के ओडिशा राज्य में इसकी मेज़बानी की जाएगी और इसका आयोजन अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ, अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के द्वारा किया जाएगा। तो फुट अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ने घोषणा की है कि ओडिशा इंडियन वीमेंस लीग की मेज़बानी करेगा। कौन सा राज्य करेगा? ओडिशा करेगा। तो इंडियन वुमेन्स लीग एक शीर्ष श्रेणी की महिला पेशेवर फुटबॉल लीग है जो भारत में आयोजित की जाती है और इसका जो पहला सत्र आयोजित किया गया था, पहला जो संस्करण था, फर्स्ट सेशन जो लागू किया गया और शुरू किया गया था, वो अक्टूबर 2016 में कटक में ही आयोजित किया गया था, यानी कि ओडिशा में ही आयोजित किया गया था। तो ये अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ द्वारा आयोजित किया जाता है। इंडियन वीमेन लीग किसके द्वारा आयोजित किया जाता है? अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के द्वारा आयोजित किया जाता है। क्या? Indian women's league, Indian women's league Akhil Bharatiya football महासंघ के द्वारा आयोजित किया जाता है। और इसका आयोजन कहाँ होगा? ओडिशा राज्य में होगा, भारत के। तो यही देख लेते हैं कि क्या है अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ। तो यह एक शासी निकाय है जो भारत में एसोसिएशन फुटबॉल को नियंत्रित करता है और इसके साथ ही यह दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ का एक हिस्सा भी है, साउथ एशियन फुटबॉल एसोसिएशन का एक हिस्सा भी है, जिसकी स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ सैंतीस में की गई थी, 1997 में इसकी स्थापना की गई थी। इसके साथ ही ए I F F यानी कि अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ एशियाई फुटबॉल परिसंघ का एक संस्थापक सदस्य भी है और जो, जो कि एशिया में फुटबॉल की देखरेख करता है, एशिया फुटबॉल के खेलों का नियंत्रण एवं उनकी स्पर्धा को चालू करता है और उससे संबंधित कार्यों को करता है। इसके साथ ही फुटबॉल से संबंधित जो कुछ प्रमुख लीग हैं या कप हैं, जैसे कि Indian super league, super cup और आई लीग, ये फुटबॉल से संबंधित हैं जो कि प्रतिस्पर्धा फुटबॉल टूर्नामेंट है। इनका आयोजन कौन करता है? अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ करता है और ये भारत की राष्ट्रीय फुटबॉल टीम और इसके साथ ही महिला टीम का मैनेजमेंट भी करता है, प्रबंधन भी करता है। कौन? अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अपने तीसरे प्रश्न पर, अगला प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि सुगम्य भारत ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, निर्मला सीतारमन, थावरचंद गहलोत या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर होगा इसका थावरचंद गहलोत। थावरचंद गहलोत जो कि केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री हैं थावरचंद गहलोत, जो गहलोत उन्होंने 2 मार्च 2021 को सुगम्य भारत ऐप का वर्चुअल मोड से लॉन्च किया और इसके साथ ही उन्होंने एक पुस्तिका भी लॉन्च की जिसका नाम है access the photo digest, access the photo digest नामक पुस्तिका को लॉन्च किया। इसके साथ ही अगर यदि हम देखें तो क्या है सुगम्य भारत ऐप, तो ये क्राउड सोर्सिंग मोबाइल एप्लीकेशन है। क्राउड सोर्सिंग मोबाइल एप्लीकेशन का मतलब होता है कि इस पर अन्य जो लोग हैं, दूसरे जो लोग हैं वो इस पर आ, आ सकते हैं, इस पर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, इस पर पंजीकृत हो सकते हैं और इस पर अपने विचारों को रख सकते हैं। जिस प्रकार से विकिपीडिया होता है, विकिपीडिया सभी लोगों के लिए होता है। विकिपीडिया में कोई भी व्यक्ति किसी भी तरीके की जानकारी को ऐड कर सकता है या कोई गलत जानकारी को हटा सकता है, तो उसे क्राउड सोर्सिंग वेबसाइट कहते हैं विकिपीडिया को। तो उसी तरीके से क्राउड सोर्सिंग मोबाइल एप्लीकेशन भी कुछ इस तरीके का ही होगा, जो कि उस पर कोई भी व्यक्ति जो है अपने आ, पर अपने आप को पंजीकृत कर सकता है और उस पर कुछ तथ्यों को शामिल कर सकता है, रख सकता है। किससे संबंधित? दिव्यांगता से संबंधित। सुगम्य भारत जो है अभियान एक दिव्यांगता से संबंधित अभियान है। तो इस मोबाइल एप्लीकेशन जो कि सुगम्य भारत ऐप है, ये क्राउड सोर्सिंग मोबाइल एप्लीकेशन है जिसे भारत में एक्सेसिबल इंडिया अभियान, एक्सेसिबल इंडिया अभियान, जो कि ये अभियान चलाया गया सुगम्य भारत अभियान के अंतर्गत चलाया गया था। और एक्सेसिबल इंडिया अभियान के तीन स्तंभ हैं, जिसमें परिवहन क्षेत्र, निर्मित पर्यावरण और आई सीटी पारिस्थितिकी तंत्र के भीतर पहुंच को बढ़ाने और संवेदनशील बनाने के साधन के रूप में विकसित किया गया। यानी कि एक्सेसिबल इंडिया अभियान का का जो एक प्रमुख उद्देश्य है वो ये है कि जो दिव्यांग लोग हैं उनको उनकी पहुंच जो है निजी कार्यालयों या सार्वजनिक कार्यालयों तक आसानी से हो सके, यानी कि इस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर को विकसित किया जा सके। तो आइए देखते हैं क्या है सुगम्य भारत अभियान। तो सुगम्य भारत अभियान सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के दिव्यांग जन सशक्तिकरण विभाग यानी कि department of empowerment of person with disability का एक राष्ट्रव्यापी महत्वपूर्ण अभियान है। आ, किसका? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग का। और इस अभियान की शुरुआत प्रधानमंत्री द्वारा 3 दिसंबर 2015 में, 3 दिसंबर 2015 में विकलांग व्यक्तियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के अवसर पर की की गई थी। इसकी शुरुआत कब की गई थी? 3 दिसंबर को, जब वह इंटरनेशनल डिसेबिलिटी डे मनाया जाता है, तब इसकी शुरुआत की गई थी। और यह अभियान विकलांगता के एक सामाजिक मॉडल के सिद्धांत पर आधारित है। इसका जो सिद्धांत है इस अभियान का, सुगम्य भारत अभियान का जो एक सिद्धांत है वो ये कहता है कि किसी व्यक्ति की अक्षमता के कारण विकलांगता नहीं आती है, बल्कि सामाजिक व्यवस्था के तरीकों से विकलांगता आती है। यानी कि जब किसी व्यक्ति की पहुंच एक स्थान तक नहीं हो पाती है, बस कुछ अवसंरचनात्मक कमियों के कारण, तो वहाँ पर अक्षमता आती है, यानी कि विकलांगता आती है, ना कि उसकी अक्षमता के कारण विकलांगता आती है। यानी कि यदि कोई दिव्यांग व्यक्ति है और वह व्हील चेयर पर है और उसको किसी ऑफिस या कार्यालय में जाना है, तो वहाँ पर रैंप ना बनकर क्या बना हुआ है, सीढ़ियाँ बनी हुई हैं और सीढ़ियों पर व्हील चेयर नहीं चल सकते हैं। तो इस कारणवश यहाँ पर हम देखते हैं कि एक अवसंरचना या एक इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से विकलांगता आती है, ना कि उसके शारीरिक अक्षमता की वजह से आती है। यदि वहाँ पर एक रैंप बना दिया जाए तो वहाँ पर व्हील चेयर से आसानी से उस कार्यालय तक दिव्यांग व्यक्ति की पहुँच हो सकती है। सुगम्य भारत अभियान का जो उद्देश्य है वो यही है कि दिव्यांग देश भर में दिव्यांगजनों के लिए बाधा रहित और सुखद और अनुकूल वातावरण तैयार किया जाए। यानी कि उनकी जो एक्सेसिबिलिटी है, इस अभियान के जो घटक हैं वो यही हैं कि भौतिक वातावरण में सुगम्यता को बढ़ाना, सार्वजनिक परिवहन या रेलवे है या सार्वजनिक परिवहन है, वहाँ तक पहुँच, सार्वजनिक निजी कार्यालयों तक पहुँच उनके लिए उपलब्ध कराना है, सुगम्य बनाना ही सुगम्य भारत अभियान का उद्देश्य है और ये दिव्यांगजनों से संबंधित अभियान है। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अपने अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि शून्य भेदभाव दिवस, शून्य भेदभाव दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन है 28 फरवरी, 1 मार्च, 2 मार्च, 3 मार्च। तो इसका आंसर होगा 1 मार्च। 1 मार्च को विश्व स्तर पर शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है और इस दिवस को मनाए जाने का उद्देश्य महिलाओं और लड़कियों द्वारा भेदभाव की असमानता को चुनौती देने के लिए मनाया जाता है। जो महिला और लड़कियों के साथ भेदभाव किया जाता है उसको चुनौती देने के लिए एक मार्च को विश्व शून्य भेदभाव दिवस के रूप में मनाया जाता है और इसका उद्देश्य महिलाओं के अधिकारों की रक्षा करना और उनके एम्पावरमेंट और सेक्सुअल इनइक्वलिटी को ख़त्म करके सेक्सुअल इक्वलिटी को बढ़ावा देना है, यानी कि लैंगिक समानता को बढ़ावा देना है। यदि हम लैंगिक समानता की बात करें तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 15 में भी लिंग के आधार पर भेदभाव को नष्ट करने की बात की गई है। तो वहीं पर आगे देखा जाए तो संयुक्त राष्ट्र एड्स कार्यक्रम द्वारा शून्य भेदभाव दिवस को मनाया जाता है। यूनाइटेड नेशन एड्स प्रोग्राम के द्वारा जो है ज़ीरो डे या ज़ीरो जो डिस्क्रिमिनेशन डे है उसको मनाया जाता है, शून्य भेदभाव दिवस को मनाया जाता है। इसे 2014 में पहली बार मनाया गया था। कब मनाया गया था? 2014 में पहली बार मनाया गया था और इसे एड्स कार्यक्रम से जोड़ा जा रहा है क्योंकि संयुक्त राष्ट्र का मानना है कि एड्स को मिटाने के लिए महिलाओं के साथ होने वाले जो भेदभाव है उनसे लड़ना सबसे महत्वपूर्ण कार्य है अभी वर्तमान में। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अगले और पांचवें प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि किस भारतीय पहलवान ने यूक्रेन के कीव में आयोजित आउटस्टैंडिंग यूक्रेनियन रेसलर और कोच मेमोरियल इवेंट में स्वर्ण पदक जीता? तो ऑप्शन है बजरंग पूनिया, सुशील कुमार, विनेश फोगाट या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा विनेश फोगाट। विनेश फोगाट ने अभी फरवरी 2021 में यूक्रेन के कीव में आयोजित आउटस्टैंडिंग यूक्रेनियन रेसलर और कोच मेमोरियल इवेंट में स्वर्ण पदक जीता है। विनेश फोगाट इससे पहले एशियाई खेल और राष्ट्रमंडल खेलों में भी स्वर्ण पदक वो जीत चुकी हैं। इससे पहले आ, इससे पहले आ, देखा जाए तो वो जुलाई 2021 और अगस्त 2021 के बीच होने वाले टोक्यो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों में भाग लेने के लिए चयनित हो चुकी हैं और टोक्यो ओलंपिक के लिए चुनी जाने वाली ये एकमात्र भारतीय महिला पहलवान भी हैं। तो कौन है? विनेश फोगाट एकमात्र भारतीय महिला पहलवान हैं जो कि टोक्यो ओलंपिक का आयोजन जो कब जुलाई 2021 से अगस्त 2021 के मध्य किया जाएगा, उसमें चयनित होने वाली, उसमें उस गेम में शामिल होने के लिए चुनी जाने वाली एकमात्र भारतीय महिला पहलवान कौन है? विनेश फोगाट हैं। विनेश फोगाट भारत के हरियाणा राज्य से आती हैं और उन्हें 2016 में अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। इसके साथ ही 2020 में उन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अगले और छठे प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत का विदेशी मुद्रा भंडार पाँच सौ तिरासी दशमलव आठ छः अरब डॉलर पर पहुंच गया। विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों में भारत का स्थान क्या है? पहला, तीसरा, पांचवा या छठा? तो इसका आंसर होगा पांचवा। तो विदेशी मुद्रा भंडार की श्रेणी में देखा जाए तो भारत का स्थान पांचवा है और भारत का विश्व मुद्रा भंडार अभी हाल ही में एक सौ उनहत्तर मिलियन डॉलर की गिरावट के साथ पाँच सौ तिरासी दशमलव आठ छः अरब डॉलर पर पहुंच गया है। विश्व में सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों की सूची में भारत का स्थान कौन सा है? पांचवा है। पांचवें स्थान पर भारत का स्थान आता है या विश्व में, यानी कि जिसके पास सबसे ज़्यादा विदेशी मुद्रा भंडार है। इसके साथ ही इस सूची में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो मुद्रा भंडार है जिसका स्थान पहले पर आता है, विदेशी मुद्रा भंडार जिसके पास है, वो चीन है। चीन का स्थान विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में विश्व में सबसे अधिक है, पहले स्थान पर है चीन। तो देखते हैं क्या होता है विदेशी मुद्रा भंडार। तो विदेशी मुद्रा भंडार किसी देश की अर्थव्यवस्था के पास, किसी देश की अर्थव्यवस्था के पास कुल उपलब्ध विदेशी मुद्रा, जिसकी विदेशी मुद्रा या विदेशी भंडार कहा जाता है। यानी किसी भी देश के पास जो कुल विदेशी मुद्रा है, जो विदेशों से भारत आई है या किसी भी देश में आ गई है, तो उसकी विदेशी मुद्रा भंडार कहलाती है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अनुसार यदि देखें, आईएमएफ के अनुसार यदि देखें, तो आधिकारिक विदेशी मुद्रा भंडार जो है वो मॉनेटरी और एक्सचेंज रेट के मैनेजमेंट के लिए निर्मित नीतियों के समर्थन और विश्वास बनाए रखने जैसे उद्देश्यों के लिए रखा जाता है। विदेशी मुद्रा भंडार यदि किसी देश के पास अधिक मात्रा में है तो उसका जो व्यापार है या विश्व में जो एक व्यापारिक विश्वास है वो सबसे अधिक माना जाता है। इसके साथ ही बैलेंस ऑफ पेमेंट यानी कि बीओपी भुगतान संतुलन के संकट के समय उधार लेने तक अगर पहुंच कम होती है, यानी कि हम पहुंच हमारे हम उधार नहीं ले पा रहे हैं, तब उस स्थिति में बैलेंस ऑफ पेमेंट में के द्वारा विदेशी मुद्रा के द्वारा तरलता बनाए रखने में जो है संकट और, और बैलेंस ऑफ पेमेंट के संकट को अवशोषित करने में ये सहायक होती है। कौन? विदेशी मुद्रा। तो बैलेंस ऑफ पेमेंट जो होता है वो एक वित्तीय वर्ष में किसी भी देश के साथ बीओपी यानी कि भुगतान संतुलन जो होता है, बैलेंस ऑफ पेमेंट जो होता है, एक वित्तीय वर्ष में किसी भी देश के साथ जो लेन देन होता है उसको हम बैलेंस ऑफ पेमेंट कहते हैं। और यदि किसी देश के साथ अधिक मात्रा में हमारा व्यापार होता है, आयात निर्यात चलता है, तो विदेशी मुद्रा का आगमन और पलायन दोनों होता है। और जब विदेशी मुद्रा का आगमन अधिक और पलायन कम होता है तो हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट सरप्लस में रहता है, यानी कि हमारा विदेशी मुद्रा भंडार अच्छे पैमाने पर जो है ग्रोथ कर रहा होता है। वहीं यदि बैलेंस ऑफ पेमेंट का संकट कब उत्पन्न होता है? ये संकट तब उत्पन्न होता है जब हमारे यहाँ विदेशी मुद्रा का आगमन तो कम लेकिन पलायन बड़ी मात्रा में हो रहा होता है, तब तब बैलेंस ऑफ पेमेंट का संकट उत्पन्न होता है। और यदि उस समय हमारे पास आ, इस संकट को दूर करने के लिए विदेशी मुद्रा भंडार नहीं है, तब उस समय आईएमएफ एसडीआर का उपयोग, आईएमएफ से हमें सहायता मिलती है और हम एसडीआर का उपयोग करते हैं, जिसे पेपर गोल्ड भी कहा जाता है। स्पेशल ड्राइंग राइट्स का उपयोग किया जाता है। इसके द्वारा आईएमएफ उस देश को जो विदेश, जो उसका सदस्य देश है और बैलेंस ऑफ पेमेंट के संकट से जूझ रहा है, उसको स्पेशल ड्राइंग राइट्स के द्वारा संतुलित करने का प्रयास करता है। तो आईएमएफ का जो कार्य होता है वो बैलेंस ऑफ पेमेंट की के संकट के समय सदस्य देशों की सहायता करना उसका उद्देश्य होता है। इसी के साथ देखा जाए तो किसी भी देश में विदेशी मुद्रा भंडार के निम्नलिखित चार तत्व होते हैं, यानी कि विदेशी मुद्रा भंडार जो है या विदेशी जो करेंसी है, फॉरेन करेंसी है, वो किन रूपों में रखी जा सकती है। तो विदेशी परिसंपत्तियों जैसे कि किसी विदेशी कंपनी के शेयर्स हैं, डिवेंचर्स हैं या बॉन्ड्स हैं, उसको विदेशी मुद्रा के रूप में रखा जा सकता है। इसके अलावा जो गोल्ड के रिजर्व है, जो गोल्ड के रिजर्व है, स्वर्ण भंडार है, या आईएमएफ के पास किसी देश का रखा हुआ रिजर्व कोष है, और इसके अलावा स्पेशल ड्राइंग राइट एसडीआर भी विदेशी मुद्रा भंडार के प्रमुख तत्वों में से एक है। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अपने अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि केंद्रीय इस्पात मंत्रालय द्वारा ओडिशा को स्टील हब बनाने के लिए किस परियोजना को प्रारंभ किया गया? तो ऑप्शन है mission Suryoday, mission Odisha, mission steel hub या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा मिशन सूर्योदय। तो केंद्रीय इस्पात मंत्रालय ने अभी ओडिशा के कलिंग नगर को स्टील हब बनाने के लिए क्या कौन सा मिशन शुरू किया? मिशन सूर्योदय परियोजना को शुरू किया है और इस परियोजना का संचालन जापान के तकनीकी सहयोग से किया जाएगा। और ओडिशा को इसके लिए क्यों चुना गया? क्योंकि ओडिशा का जो एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन है वो ऐसी जगह पर है जहाँ से आयरन और बड़े पैमाने पर उपलब्ध होता है। आयरन और बड़े पैमाने पर उपलब्ध होने का अर्थ कुछ इस प्रकार है कि बड़े पैमाने पर वहाँ पर जो है लौह अयस्क पाए जाते हैं, जिसके कारण स्टील का उत्पादन अच्छे से किया जा सकता है। यानी कि प्लांट अगर हम ओडिशा में लगाते हैं तो कच्चे माल की उपलब्धता बड़ी ही आसानी से हो जाएगी, जिसकी वजह से वहाँ पर ही हम जो संसाधन है स्टील बनाने के जो प्लांट है उसको अगर हम लगा दें तो जो परिवहन है उसका खर्चा बढ़ जाता है और मजबूत कनेक्टिविटी भी बनती है। तो इस कारणवश स्टील हब की स्थापना जो है ओडिशा में की जा रही है और इसके लिए जो योजना या सब केंद्र सरकार द्वारा जो परियोजना बनाई गई है उसका नाम है मिशन सूर्योदय। तो मिशन सूर्योदय का उद्देश्य क्या है? मिशन सूर्योदय का उद्देश्य स्टील हब बनाना है। किसका? ओडिशा का। ओडिशा को स्टील हब बनाना है। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि वह कंप्यूटर निर्माता कंपनी जिसके द्वारा समुद्री प्लास्टिक कचरे से प्रथम उपभोक्ता कंप्यूटर विकसित किया गया? तो ऑप्शन है एचपी, डेल, लेनोवा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा एच बी, एच पी यानी कि ह्यूलेट पैकार्ड। एच पी की फुल फॉर्म क्या है? ह्यूलेट पैकार्ड, जो कंप्यूटर निर्माता कंपनी है, इसने कम, समुद्र में प्लास्टिक कचरे का उपयोग करके अपना पहला उपभोक्ता पीसी विकसित किया है और कंपनी ने महासागर से जुड़े प्लास्टिक का उपयोग करते हुए पेवेलियन 13, पेवेलियन 14 और पेवेलियन 15 लैपटॉप का निर्माण किया है। तो चलते हैं वीडियो के अपने अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत और किस देश के मध्य यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की चर्चा की गई, यानी कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की चर्चा की गई। तो ऑप्शन है आयरलैंड, दक्षिण अफ्रीका, इंग्लैंड या फ्रांस। तो इसका उत्तर होगा आयरलैंड। अभी हाल ही में भारत और आयरलैंड ने वर्चुअली मोड में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के मुद्दों पर द्विपक्षीय वार्ता की विचार विमर्श किया और इस द्विपक्षीय विचार विमर्श परामर्श के दौरान दोनों देशों ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में एक दूसरे के चयन पर बधाई दी, यानी कि दोनों जो अस्थायी सदस्य के रूप में चुने गए हैं तो दोनों ने एक दूसरे को बधाई भी दी। इसमें उन्होंने यूएनसी की प्राथमिकताओं के संबंध में चर्चा की। यदि हम एक दृष्टि भारत और आयरलैंड के संबंधों पर डालें, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर डालें, तो इन दोनों के बीच जो द्विपक्षीय संबंध है वो ब्रिटिश कालीन है, ब्रिटिश काल से ही है। दोनों देश अपने अपने स्वतंत्रता आंदोलनों के आंदोलन जो उन्होंने शुरू किए, तो इनके स्वतंत्रता आंदोलन लगभग एक साथ शुरू हुए और एक साथ ये संघर्ष में रहे। स्वतंत्रता आंदोलन में ये एक साथ संघर्ष किया इन्होंने और दोनों देशों के बीच जो संबंध है वो रविंद्रनाथ टैगोर, जवाहरलाल नेहरू, सिस्टर निवेदिता और एनी बेसेंट सहित कई लोगों द्वारा मजबूत भी किए गए। इस प्रकार भारतीय संविधान पर भी आयरलैंड के संविधान का प्रमुख प्रमुख प्रावधान है, प्रमुख रूप से प्रभाव पड़ा है। यदि देखें तो भारतीय संविधान में आयरलैंड के संविधान से कुछ तथ्यों को शामिल किया गया, जैसे कि राज्य के नीति निदेशक तत्व जो संविधान के भाग चार में है, उसी तरीके से राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा, इन चार क्षेत्रों से जो सदस्यों का मनोनयन होता है मनोनयन होता है वो भी आयरलैंड के संविधान से शामिल किया गया है। इसी प्रकार राष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी जो प्रक्रिया है, राष्ट्रपति की निर्वाचन संबंधी प्रक्रिया यानी कि एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के आधार पर जब राष्ट्रपति को चुना जाता है, इस प्रकार की जो प्रक्रिया है वह भी आयरलैंड के संविधान से ली गई है। इसी प्रकार देखा जाए तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान हम देखते हैं कि एनी बेसेंट जो कि आयरिश लेडी हैं, वो आयरिश के संघर्ष के समान ही उन्होंने भारत में संघर्ष शुरू करने के लिए होम रूल लीग की शुरुआत की। होम रूल लीग की शुरुआत आयरलैंड में 1860 के समय की गई थी और 1906 तक वहाँ पर होम रूल लीग चला था, जिसका योगदान, इस आंदोलन का योगदान आयरलैंड की स्वतंत्रता में महत्वपूर्ण था। तो एनी बेसेंट ने भी भारत में होम रूल लीग की स्थापना करने का प्रयास किया और इसके साथ ही आयरिश संघर्ष के समान ही होम रूल लीग को भी भारत में चलाने का प्रयास किया था। इसी प्रकार एक दृष्टि डालें तो क्या है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद? तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद संयुक्त राष्ट्र की सबसे महत्वपूर्ण इकाई है, एक इंपॉर्टेंट यूनिट है जो उसकी छह इकाइयों में से एक है, जिसका प्राथमिक कार्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या है, शांति और सुरक्षा को बनाए रखना है। वहीं संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने अपना पहला सत्र जो शुरू किया था वो 17 जनवरी 1946 को वेस्टमिंस्टर लंदन में आयोजित किया था। तो इसका फर्स्ट सेशन था वो कहाँ था, 17 जनवरी 1946 में वेस्टमिंस्टर लंदन में इसको आयोजित किया गया था। वहीं संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सदस्यों की संख्या देखें तो कुल सदस्यों की संख्या 15 होती है और इसमें से पाँच सदस्य स्थायी होते हैं, परमानेंट होते हैं, वहीं दस जो सदस्य होते हैं वो अस्थायी होते हैं। तो अभी हाल ही में भारत और आयरलैंड दोनों ही दस अस्थायी सदस्यों में से हैं और इस सुरक्षा परिषद में जो पांच स्थायी सदस्य हैं उनमें अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चीन शामिल हैं। पांच स्थायी सदस्य कौन-कौन हैं? अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चीन। ये पांच सदस्य जो हैं वो स्थायी सदस्य हैं संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के। तो इनके पास जो है वीटो पावर होती है, वीटो शक्तियाँ होती है। तो पांच स्थायी सदस्य देशों के अलावा दस अन्य देशों को क्षेत्रीय आधार पर दो वर्ष के लिए अस्थायी सदस्य के रूप में चुना जाता है। यानी कि जो दस अस्थायी सदस्य हैं उनका जो कार्यकाल होता है वो कितने समय के लिए होता है, दो वर्ष के लिए होता है, जबकि स्थायी सदस्य हमेशा बने रहते हैं। तो इनको दस दो वर्षों के लिए अस्थायी सदस्यों को क्षेत्रीय आधार पर सुरक्षा परिषद में, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में शामिल किया जाता है। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अगले और अंतिम प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि किस मंत्रालय ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 का क्षेत्र मूल्यांकन शुरू किया है? तो ऑप्शन है पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय। आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के लिए क्षेत्र मूल्यांकन को शुरू कर दिया है। अब ये 1 मार्च से 28 मार्च के बीच में आयोजित किया जा रहा है और इस दौरान जो है कि स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 का छठा संस्करण शुरू किया गया है 1 मार्च से 28 मार्च के बीच में। और स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 की में अगर हम देखें तो 2020 में इस सर्वेक्षण में इंदौर शहर को शीर्ष स्थान पर रखा गया था। किसे? इंदौर शहर को शीर्ष स्थान पर रखा गया था, यानी कि सबसे स्वच्छ शहर जो था वो इंदौर 2020 में था। तो इसी प्रकार स्वच्छ सर्वेक्षण पहली बार जो आयोजित किया गया था वो 2016 में आयोजित किया गया था और इसे स्वच्छ भारत मिशन के एक हिस्से के रूप में लॉन्च किया गया था। तो, तो स्वच्छ सर्वेक्षण की जो शुरुआत 2016 में की गई और इसका उद्देश्य विभिन्न शहरों जिलों का आकलन करना है और उनका मूल्यांकन करना है और ये देखना है कि कितनी स्वच्छता है और उस आधार पर उनको देश में रैंकिंग देना है। तो इस प्रकार शहरों, जिलों और राज्यों के बीच में एक प्रतिस्पर्धा उत्पन्न होती है, कंपटीशन उत्पन्न होता है स्वच्छता को लेकर। ये केंद्र सरकार का उद्देश्य है कि जिलों के मध्य, राज्यों के मध्य या शहरों के मध्य जो है एक प्रतिस्पर्धा उत्पन्न हो स्वच्छता को लेकर और कौन शीर्ष पर आता है इसकी प्रतिस्पर्धा के कारण उन जिलों, राज्यों या शहरों में क्या होगी, स्वच्छता की गुणवत्ता में सुधार होगा। तो इसी के साथ यदि हम देखें तो स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में अपशिष्ट जल उपचार यानी कि वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट और इसके साथ साथ वाटर को दोबारा से रीयूज़ करने की क्या प्रक्रिया अपनाई गई उसका मूल्यांकन किया जाएगा। उसके साथ ही मल कीचड़ से संबंधित जो इंडिकेशंस हैं उस पर केंद्रित होगा 2021 का जो स्वच्छ सर्वेक्षण है। इसके अलावा वेस्ट मैनेजमेंट यानी कि अवशिष्ट प्रबंधन और लैंडफिल के उपचार के लिए लैंडफिल ट्रीटमेंट से के जो मुद्दे हैं उस पर भी स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के तहत उन मुद्दों को भी लाया जाएगा। तो इसके साथ ही यह शहरों और राज्यों की रैंकिंग के अलावा जिलों को भी रैंकिंग प्रदान करेगा, यानी कि किन किन को रैंकिंग प्रदान करेगा इस बार, शहरों को भी रैंकिंग प्रदान और राज्यों की रैंकिंग के अलावा इस बार यह जिलों को भी रैंकिंग प्रदान करेगा। तो ये थे आज के हमारे 10 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अंत में पूछे जाने वाले प्रश्न पर, जिसका उत्तर आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना होता है। तो क्वेश्चन है कि किस भारतीय राजनेता को किस भारतीय राजनेता को सेराविक वैश्विक ऊर्जा एवं पर्यावरण नेतृत्व पुरस्कार, सेराविक वैश्विक ऊर्जा एवं पर्यावरण नेतृत्व पुरस्कार यानी कि CERAWeek global energy and environment leadership award से सम्मानित किया जाएगा। तो ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, पीयूष गोयल, निर्मला सीतारमण, हरदीप सिंह पुरी। तो इसका आंसर आप सब लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और पीडीएफ फाइल के लिए टेलीग्राम पर फॉलो, फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।